योग एक अती महत्तपुन विज्यान है जिसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता। पूरे मुख्या मंत्री प्रेम कुमार धूमल ने अपने संबोधन में कहा कि योग को जितना किया जाए उतना कम है। हमें कोई गंबीर विमारी होती है तो अन्यची किसा पधतियों से जब इलास करवाते हैं तो वो विमारी ठीक हो जाती है जिसका हम इलास करवाते जाते हैं। लेकिन कईवा साइड इफेक्स हो जाते हैं लेकिन योग से कोई साइड इफेक्स नहीं होता। केबल सकारात्मक प्रभा भी इसका शरीड पर पड़ता है। हम योग को क्रियात्मक रूप से अपनाएंगे तो हमें खुद ही इसके लाब समझ में आ जाएंगे। भारतिय संस्कृति के इन गुणों को हमें परचारित और प्रसारित भी करना चाहिए। मैंने इस पड़ती से योग करके देखा है, थोड़ा अनुभब लिया है, उसका बहुत लाब रहता है। लोगों को रहात मिलेगी शारीरिक तनाव से, मानसिक तनाव से, और सामाजिक तनाव से, और भारतिय संस्कृति को फिर से विश्व गुरूप बनाने में जो काम स्वध्य प्रदान मंतरी निरेंदर मोधी जी ने योग दिवस की बात करके किया है, उसकी तरफ एक और कदम में जूरने वाला होगा, मैं इनको बहुत बहुत साधूबा देता हूँ, इनकी सफलता के लिए शुप कामना है देता हूँ मुख्य वक्ता, किस्मत कुमार ने भी योग्ज किस्ता पर प्रकाश डाला, अनंदित योग संस्थान के संस्थापक ने इस योग फदिती का परज़े देती हुए कहा कि करनाटका के मैसूर्थान से बहुत बड़े योगी वी के ऐसे, यंगर ने इस फदिती को शुरू कि अनंदित योग संस्थान इस से पहले चंडीगर में स्वस्ते की क्षितर में लोगों को भरपूर लाप पहुंचाने के लिए स्राहनी कारे कर चुका है और अब हमिरपूर की लोगों को ये लाप पहुंचाने के लिए ये संस्थान स्मर्पित है इस अबसर पर अनिल सुहारू निरेंदर अत्री किशोर कुमार पंकस भार्ती राकेश शर्मा राकेश ठाकूर अंकुष्दत शर्मा अजेर रिंटु आधी सहीत सैंक्रों अन्य लोग मौजूद रहे